सुसान सिंग राजपूत के डर से करन जोहर अपनी फिल्म जुग जुग जीयो के परमोसन करने से इंकार कर दिया है करन जोहर हमेशा से अपनी बैनर धर्मा प्रोडक्शन के तले बनने वाली फिल्मों का परमोसन करते आये हैं वो हीरो हीरोईन के साथ खुद प्रमोसन का हिस्सा बनते हैं लेकिन इस बार ऐसा कुछ भी नहीं हो रहा है करन जोहर की नई फिल्म जुग जुग जीयो बॉक्स आफिस पर रिलीस के लिए तयार है लेकिन इसके प्रमोसन में करन दूसरे अक्टर्स के साथ दिखाई नहीं दे रहे हैं बॉलिवोड लाइफ के रिपोर्ट्स के मताबिक करन जोहर ने ये फैसला जान बूच कर लिया है बॉलिवोड के फिल्में लगातार बॉक्स आफिस पर फ्लॉप हो रही है ऐसे में करन जोहर नहीं चाहते कि उनकी वज़ा से जुग जुग जीयो पर कोई भी नकरात्मक असर पड़े एक सुत्रे ने बॉलिवोड लाइफ को जानकारी दी है कि सुसान सिंग राजपूत के मौत के बाद से फैंस का गुस्सा करन जोहर पर बरस रहा है वो जब भी कोई बयान देते हैं या अपनी कोई नई फिल्म की अनौस्मेंट करते हैं तो सुसान के फैंस भड़क जाते हैं जुग जुग जीयो धर्मा प्रोडक्शन की फैमली ड्रामा फिल्म है इसमें कई मंजे कलाकार है करन जोहर और फिल्म की परमोसन समाल रही एजनसी को लगता है कि अगर करन इसके परमोसन में हिस्सा लेंगे तो सुसान के फैंस का गुस्सा दुबारा भड़क उठेगा ऐसे में दोनों ने मिलकर ये फैसला लिया है कि करन जोहर जुग जुग जी यो फिल्म के प्रमोसिन का हिस्सा नहीं बनेंगे हाला कि सुसान सिंग राजपूत का निधन आजी के दिन हुआ था और उनकी निधन को दो साल पूरे होने वाले हैं लेकिन करन जोहर के मन में उनका डर अब तक बरकरार है फिल्हाल इस पर आप क्या कहेंगे अपनी राय हमें कामेंट में दीजिए और भी ज़्यादा ऐसे अपडेट्स के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए